हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं मुश्किलों का हल भगवान के पास है उन्हें जो भी चाहिए भगवान उन्हें वो जरूर देंगे और इसी विश्वास की वज़ा से रोज लाखों की तादाद में लोग मंदर जाते हैं अपने दुख अपनी परिशानिया लेकर सबको भगवान से कुछ न कुछ चाहिए किसी को मन की शांती, किसी को पैसा, तो किसी को प्यार किसी क Personen की जान से कहले कुछ इसे रोज़ाए में चाहिए केंछनेस करिता है की करो जो चर्डेर ने रजिए से व की अग्जाया जारिया सावर्तमानो निवेसएनना मिर्दम्र्दन जाहिर नेन सवीतहरतेना देवो याति भुषनानी कष्यनना पाम जबाकु संकासम काश्चपेम महादुतिम पाम जबाकु संकासम काश्चपेम महादुतिम मेहन जी मेहन जी मेहन जी पारेक इसके शरीर पे घाव के निशान तो हैं लेकिन पुरा ने है सर कहीं है आत्मत्या का किस तो नहीं अब ये हत्या है या आत्मत्या ये तो पोस्ट मॉटम के बाद ही मालूम पड़ेगा द्यान से दुको इसको इसने शादी का जोड़ा तो पहना आ है लेकिन इसके शरीर पर कोई भी जवरात नहीं है या तक कि इसके गले में मंगल सूतर भी नहीं है मतलब किसी ने गहनों के लिए मारा इसे शायद सर मंदिर में काफी लोग जानते थे इसे वहां रोज पूजा के लिए आते थे इसका एडर्स पता कर लिया है हमने वारी के एक काम करो फॉरंसिक्स को इंफर्म करो और इसकी बॉड़ी को पोस्ट मॉटम के लिए बजो ठीक है? कुछी साह इंसान जब हर तरफ से परिशान हो जाता है तो वो भगवान के घर में जाता है लेकिन कुछ स्वार्थी और लाल्ची लोग उनके इसी विश्वास का गलत फाइदा उठाने की कोशिश करते हैं अपने और अपने परिवार के लिए प्रार्थना करने आये लोग कभी सपने में भी नहीं सोच सकते कि यहां उनकी जान को खत्रा हो सकता है पर ऐसा हुआ और ऐसा हुआ सूरत के एक मंदिर में हमेशा धंगाता रहता था है साहब आज उसने सच पुछ मेरी बच्ची को माँ ड़ा है साहब यह उसके पती नहीं किया है आप उसे मत छोड़ना आप उसे जाम मत छोड़ना पहले क्यों नहीं मिली मुझे अच्छा और जब मन बढ़ जाता तो किसी दूसरी को पुला लेते जैसे मुझे बुलाते हो सुधा के जाने के बाद अच्छा ताना दे रही हो तो यह सब हो रहा है मेरे पीट पीछे कब से चल रहा है यह सब तुम तुमारी तो डूटी थे ना और तुम सुना तो बहुत था तेरे बारे में पर यह सोचा नहीं था कि तुम मेरे बेडरूम तक पहुच जाएगी चल निकल यहां से अब भी निकल देवी है ना देवी बनके रह भी ना प्रेमिका बनने की कोशिश मत कर सभी? चांद से मर्दों का वर्णा उसे सुदा अपना घर चोड़कर आ गई थी पिछले एक हफते से यहां रह रह रही थी लेकिन उसे यहां भी जैंसे नहीं रहने दिया वो उसे, उसकी शादी के गहने जो सुसराल उन भाई के से मिलेते, महांग रहा था सुदा चांते थी, यह गहने वो अपने दूसरी औरत को देगा इसलिए उसने साफ इंकार कर दिया इस वक्त कहा होगा वो? अकिल श्या जी सुधा तेरी पत्नी थी थी नहीं है सब तलाक नहीं हुआ हमारा अब तक मर चेकी हो क्या कैसे मारा तुने उसको बोल बल तुने ढुने जोग रुक्ष्ट बुक्ष्ट सर्व तुने बंग्ष्ट मुण चाल! पूर अश्को, उताज निचे! उताज निचे! पुलिस्को अश्टेक करता है, हाँ! चाल! अस्वक? लेडी कॉंसलिया बुपला? कप रेबन? बैजल दी! तुझे मेरे पूछने का शायद तरीका पसंद ना है इसलिए सच सच बता दे मैं डर गया था सर इसलिए भाग रहा था जब तुने कुछ किया ही नहीं तो डरा कियो दो दिन पहले उसने मुसे का था सर वो कुछ ऐसा करने वाली है जिससे मेरी एकल दिखाने आ जाएगी आपने जब उसकी मौत की ख़ब सुना ही तो मुझे लगा कि वो मुझे फ़साने की कोशिश कर रही है सर पुरिस को बेकुप समझ जायते हुगा सच सच बता है सच बल रहा ह। कल रтов नुझ ऑनimana तो मेरा यकीन मानों हम ढों कल रत को घर बही थे जुइलरी के है कौंसी जुइल्ली तेरी पतनी की जुइल्ली इसको मारर कर दोने छृपाईचंच पाया है मेयरे एकिन मानिया सर मैंब बमी को नही मारा मैं इसके कोई जोल्री नी ली ली आप चाहें तो मेरे घर की तलाशी ले सकते हैं तलाशी में तलाशी में गेनों के साथ साथ कुछ रख सबूत मिल जाए क्योंकि अगर ऐसा हुआ तो दो चार साल के कैदने बलकि सिफ फांसी होगी तुम्हें प्लीज मुझे बचालो, मैंने कुछ ने किया, मैंने कुछ इने किया तुम्हें बचाना हमारे हाथ में नी तुम्हेरे फुद के हाथ इसलिए अभी भी बगाता हूँ कि अपने चुर्म को कुबूल कर लो और पुलिस की गवा बंजाओ अभी पुद के अभी पुद के अभी नी तुम्हेरे इसलिए काम कर ली जाए जिब जुर्म किया है नी तो कुबूल कासे कर लो से अभी जगडा ज़रूर होता था मेरे बीवी के सब इसका मतलब यह तो नी कि मैं उसे जान से मार तूँ रही किन मानी से और शरीफ आत्मी हो शरीफ आत्मी है तेरी शराफ़त अची तरह सो में देख चुका हूं वह भी तेरे पेट्रूम में सर बहुत ही पहुंचिवी चीज है यह असानी से ही गोलने वाला मैं जानता हूं कमी ना है लेकिन किसी का मॉड़र करे उसमें इतनी हिमत नहीं है सर शुदा की पोस्मार्टन की रिपोर्ट पोस्मार्टन की पोस्मार्टन की प्रफेशनल किलर से करवाया हूं पारिकम बगहर सुबूत के किसी को लोक अप में ने रख सकते हैं जाने दोनों को लेकिन उन पर नासर रखो को कहा जाते हैं किस से मिलते हैं उनके फोन और बैंक के रिकॉर्ड्स पर नज़र रखो पिछले एक हफ़तों में इन्होंने किसी क्रिमिनल से बात किया या पिर इनकी अकाउंट से कोई हैवी अमाउंट निकाला गया है इस तरह की अगर तुमको इन्फॉर्मिशन मिलती है इन्फॉर्म मी अगे यस सर पुलिस का सीधा शक सुधा के पती पर गया लेकिन अचानक एक दिन अखबार में एक ऐसी खबर छपी जिसने पुलिस का इस केस को लेकर नजरिया ही बदल कर रख दिया छे महीने के बाद अचानक पुलिस को इस केस में नई दिशा मिली और ये केस पुलिस की सोच से कहीं ज़्यादा पेचीदा और भयानक निकला Cause of death, potassium cyanide ससुराल वालों के दबाओं में आकर इस बेचारी ने आत्मा हत्या कर ले सर्थ अब लड़का या लड़की पैदा करना औरत के हाथ में तो होता नहीं है सर्थ बन इन पड़े लेखे लोगों को खांदान के लिए वारिस की ज़रूत थी दो बार, दो बार जबर्दस्ती से आवार्शन करा चुके ज़िए सर् दिन रात कोशते थे पिर तंग आकर या औरत मंदिर गई और उसने जहर का अगर अपनी चान देनी सर्सीनी साधी तो केस है सर् जितना एज़ी तुम इस केस को समझ रहे हो संपद उतना एज़ी है नहीं क्योंकि छे माइने पहले मैंने इसी तरह के केस के इन्वेस्टिकेशन सूरत में की थी परिक किदर, यह है विक्टिम कर दोनों ही केसिस में औरत शाधीशुदा थी लेकिन मर्ड़र के वखत जब उपाई गई तो एक नई नवेली तुल्हन के तरह शाधी के जोड़े में थी लेकिन उसके जिस्म पर एक भी जोईलरी नहीं थी दोनों ही केसिस में उसको साइनेट देकर मारा गया और दोनों ही केसिस में उसको मंदिर पर ही मारा गया संपत गुजरात के छोटे बड़े सभी एरिया के पुलिस टेशन से ये पता करो कर इस पैटन के मर्जर्स और हुए है क्या मिल मिल से ओ पुलिस का शक बिलकुल सही निकला 2004 से लेकर 2013 तक भरूच, दाहोद और नर्मदा में कुछ और ऐसे ही केसे सामने आए और हर केस में मरने वाली और शादी शुदा थी और मरने की वज़ा साइनाइड तीन सालों में च्यार मुर्डर्स और सा मुर्डर्स का पैटन भी सेम है मंदिर के पास औरत के लाज का मिलना वो भी शादी के जोड़े में और मौत की वज़ाए साइनाइड और सभी के शरीर से जुवलरी खायब यस सर्थ संपत मुझे ये एक सीरियल क्लिंग लगती है किलर विक्टिम पो लेकर मंदिर आता है उसके बाद में उसकी हत्या करता है बाद में सारी जुवलरी निकाल के इस महीनों के लिए गायब हो जाता है परसर सवाल यह है कि क्यों ये औरते उसके कहने पर पूरी जुवलरी पहन के आते होंगे वो भी अकेली है मैंने सब कुछ करके देखा पूजा की, वरत किया, जिसने जो कहा, सब किया लेकिन इनकी शराब पीने के आदत छूटी नहीं रही है कभी शराब पीने के वज़े से काम छूट जाता है तो कभी काम छूटने के वज़े शराब पी लेते है पताया पंडीजी आपको, हम एक ही घर में रहते हैं, लिखी ना वो मुझसे बात करते हैं, ना मेरे बच्चे के साथ खेलते हैं, अब आपी कुछ उपाय बताया पंडीजी देखो बिटा, मंदिर में करेष्ट है, उसमें अपना और अपने पती का नाम पर साथ में गोत लिदेना, जिब साम को आर्थी करूँ आ तब तुब दोनों के लिए भगवान से प्रातना करूँगा, सब ठीक हो जाएगा बने, चिंता मते, मेरा घर परिवार बचाने के में जो हो सके मुझसे, मैं वो सब करूँगी, सब की तुब अपने अपने लोगों को सजद किया जा सके इस के सभी विटनिस की फैमिली से, विटनिस से, यहां तकि जहां पर मड़र हुआ है वहां की प्रशाजद से और जो लोग वहां पर रोज आते जाते हैं, उन सभी से मुझे यकीन है कि हमें ज़रूर कोई कामन लिंक भी लेगा इन केसिस के पीछ में है, इस से पहले उस के निशाना कोई और बने हमें उसे पकड़ना होगा, भी नीच तो मूफ पास्ट ऑन दिस, पूनी का मकसद और खून करने का तरीका बिलकुल साफ हो गया था, धुनली तो बस उसकी पहचान, और कुछ घटना इतनी पुरानी हो चुकी थी, कि उनसे जुड़े लोगों की याददाश भी धुनला चुकी थी, अब खूनी को ढूना घास के धेर में से सुई ढूनने के बराबर था, पुलिस हर घटना स्थल का फिर से जाइजा ले रही थी, लो कुछ भी पता हो, कोई भी इंफोर्मेशन हो, तो हमें बताइए, वो रोज मंदिर जाती थी, लेकिन एक दिन मंदिर से घर वापस ही नहीं आई, किस से मिलती थी, एक बुडी हुरत के बारे में बात कर रही थी, क्या उमर होगी उसके? शार पचास साथ कास पस की इसका मतल मर्डर्स के पैटर्न के अलावा, दो बाते कॉमन हैं, पहली बात यह है कि इस सारी विक्टिम्स अपनी शादी शुदा जिंदीगी से खुश नहीं थी, और दूसरी बात यह है कि यह मंदिर में एक मिडल एज़ेट और से मिलती थी, जो इनकी स्प्रिच्वल काइड बनके इनको मार्ग दर्शन कराती थी, पर सर, प्रॉल्म में यह है कि इतनी सारी फैमिली समें, सिर्फ एक ही फैमिली ने देखा इस और वो भी तीन साल पहले, उनने उसका हुलिया बिलकुल भी याद नहीं, इसलिए हम स्कैच भी ने बना पाई उसका, और सर, रिसेंट केसिस मे किसी ने उसे नहीं देखा, सिर्फ सुना है उसके बारे में इसका मतलब यह है कि हम यह नहीं बता सकते हैं कि यह काम सिर्फ एक और या पिर उसके पीछे कोई गैंग अनौल पर है संपत, यह संपत, तुमें काम करो, गुजरात के जितने भी टेंपर्स हैं वहाँ पर अपनी पुलिस तैनाद कर दो और उनको इतिला कर दो अगर वो किसी औरत को शादी के चोड़े में देखें या पिर किसी अंजान औरतों से मिलते हुए देखें तो फॉरंग पुलिस कंफर्म करें पर सब गुजरात में हजारों मंदिर हैं और हमरे बस इननी पुलिस फोर्स नहीं है कि हर जगा पे उन्हें तैनाद किया सके ताकि वो लोग सतक रहे है औरत अगर बर्दाश्ट करने पर आए तो बहुत कुछ बर्दाश्ट कर जाती है लेकिन यहां तो मेरे पती ही मेरा इमत्रान ले रहे है शायद इसी लिए करुण ने सारी हदे पार कर दे आना गरम करो देखिए जरा आराम से बात किजे अब भी अभी नेना सोई है और इस पड़स वाले सारे हमारे बाते सुनते रहते हैं तुम मेरे को सिखाएगी कि मुझे मेरे गर में कैसी बात करनी है तुम सिखाओगी अच्छा अब मेरे पास आने से भी तुम्हें तक्रीफ होने लगी अच्छूर दे रखे ना मैंने तुझे हाँ यह कोई और ढूंड लिया तुने जोर देखाँ आँ अब देखाँ बता ने शरापीने के बाद उने क्या हो जाता है वो व्रहते ही नहीं है कुछ और बन जाते हैं शेतान बन जाते हैं दुख जब लंबा चलेना तो समझाना सुक आने ही वाला है सुक तो जैसे मैं भूली गई हूँ पता नहीं कब आएगा मैं याद दिला दूँगी लेकिन उसके लिए तुम्हें सुहागन पूजा करने पड़ेगी सुहागन पूजा? हाँ, जो एक पत्नी दिन बर भूकी रहकर आदी रात को अपने पती को बिना बताए करती है शास्त्रों में भी इसके बारे में साफ लिखा है अच्छा? लेकिन पूजा थोड़ी कठिन है पता नहीं कर पाओगी भी या नहीं मैं ये पूजा जरूर करूँगी अपना सुहाग बचाने के लिए और अपना घर परिवार बचाने के लिए जरूर करूँगी मैं जिस तरह सावित्री ने ये अमराज से लड़कर अपने पती को बचाया था उसी तरह तुम तकदीर से लड़ोगी और जीतोगी कृपिया ध्यान दे मंदिर के प्रांगण में किसी भी अंजान पुरुषय महिला से बेल जो ना बढ़ाएं उसके हाथ से प्रसाद या कोई भी अन्य खाने पीने की वस्तू ग्रहन ना करें याद रहें आपकी जरा सी असाव्णानी आपके लिए जानने वा सावित हो सकती है सचेत रहें और संदे की सिदि में तुरत एक शुण्य शुण्य पे फोर करके पुलिस को सूचित की जिए आपकी सुरक्षा सबसे पहले हाँ के अपने हाँ में है इतनी सारे कहने पहन कर मंदिर में क्यों आई है आपके साथ कोई भी वारदात हो सकती है वो में लेकिन याद रहे अगर इस पूजा के बारे में तुमने किसी को बताया तब तुमारी पूजा असवफल हो जाईगी नहीं मैं इस पूजा को आए किसी को नहीं बताऊगी कभी नहीं बताऊगी यहाँ अब अकेऽày के साथ कोई और है मेरे साथ मेरे पती आये है, प्रिसाद लाने केये है, इसलिए मैं शादी के जूड़े और पूरे गहनों के साथ आये अच्छा ठीक है, लेकिन थोड़ा सा तर्क रही है हाँ हलो, अलफा कमिंग, कमिंग अलफा कमें यहां सार, यहां मंदिर के बास एक लाश मिली है, सर वाट? वीचे आटो, वीचे जो दूद्लोक वीचे, वीचे टेए वीचे टेनाट होने के बाद भी कैसे हो गया यह मर्डर? इसके ड्यूटी ती आप है यहां अःटी के लाट। इसके इसके बाद मेह लिच्टी ने कहा था आप पती के साथ आई? पती के साथ? यहां हो सकता है पती की बारे में जूट का आँ? लेकिन जिसकिसी ने इसका कतल किया है उसने इस डड़की को पूरी तरह से अपने वश्च में कर लिया था पुल कॉट्विदेंस आप सही कह रहे हैं इंस्पेक्टर मैं इस औरत को अच्छे तरह जानता हूं काई सालों से यह औरत मंदिर मा के लिया आती थी पर कुछ दिन पहले एक अन्जान औरत से बाती कर ली था पंजी जी आप उस औरत के नाम जानते हैं यह अच्छे तरह से तो नहीं जानता लेकिन लोग उन्हें रेका बेहन के नाम से बलाते हैं कि अच्छे अच्छे को उसका हुलिया बता पाएंगे मैं पूरी कौशे करूंगा इस में जब सोचने और समझने की शक्ति खोदे तो वांध विश्वास बन जाता है और इसी अंद्वश्वास का फाइदा उठाते हैं रेखा जैसे क्रिमिनल्स पुलिस अपना काम बखूबी कर रही थी लोगों को सचेत और सतरक रखने की पूरी कोशिश की जा रही थी लेकिन कनिका का उस पर ध्यान था ही नहीं वो तो अपनी परिशानियों में इतनी उलजी हुई थी कि उसे कुछ दिखाई ही नहीं दे रहा था वैसे भी हम सब को यही लगता है कि जुर्म तो दूसरों के साथ होता है हमारे साथ ऐसा थोड़ी होगा और हमारी यही लापरवाही जुर्म करने वालों का काम आसान कर देती है अच्छी बात यह हुई कि उस मंदर के पुजारी ने समझदारी दिखाई और उसके आसपास जो हो रहा था उस पर ध्यान दिया और उसी की वज़ा से आखिरकार पुलिस के हाथ में रेखा का स्केच आया सर, यह सकेच सर्कुलेट कर दें टीवी में और प्रेस में भी? नहीं संबधाबी नहीं क्योंके मैं नहीं चाहता कि वो औरत सतर्कोई यह ऑर अंडरगराउड हो जाये तो में काम करो इस सकेच को पुलिस दिपार्टमेंत में ही सर्कुलेट करो एक है? क्राट वो सकता हमें कोई क्लू मिल जाए अरे माँ बड़ी दिन लगा दिया, एक बड़ी ये ये विदो ने ये ठीक है अच्छा है बिट्टू ए बाबू अच्छा बता तुझे नानी की याद आई आई कितनी याद आई बता मुझे भी तरी बहुत याद आई तो क्यू करती हो ये सब माँ क्या जरुएत है यहां वहाँ जाकर जागरन में कीरतन करने की अरे ये सब पैसे के लिए थोड़ी न करती हूं अगर पैसे की चिंता होती तो वो मोटा भाई का काम क्यों छोड़ती मुझे इससे मन की शांती मिलती है अच्छा लगता है मुझे भगवान के कदमों में रहना उनके गीद गाना और अगर मन की शांती के साथ पैसा मेले तो क्या बुरा है बुराई वाली बात नहीं है मा पर तुम्हारी उम्रे है क्या ये सब करने की अरे, जब तक हाथ पैर चल रहे हैं, मुझे काम करने दे, फिर तु आरामी करना है, है ना? अचा, सुनो तुम अभी ये खाले, चलो, अब अभन खाते हैं, आजा, खाएगा? इंट्रेस्टिंग फैक्ट ये है, कई सारे केसिस में, जहां विक्टिम ने चांदी के गहने पहने हैं, जैसे की टोरिंग, पायल, इस औरत ने उन्हें छुआ भी नहीं है, आई थिंक, गोल के लिए अजीब सी फिक्सेशन है इस औरत में, हो सकता है, गोल को पाने की इच्छ या लालच, इसे सारे मॉडर्स करवा रहा हूँ? स्ट्सना में शेचेशन चिचिचोन, किया इसाचा हता, इसाच इसाचा म्याँ अच्छ अगर ऐसा होता ना तो ये औरत कभी भी किसी को भी कहीं भी मारती है लेकिन ये औरत हर मर्डर के पहले उस विक्टिम के बारे में सारी इंफॉरमेशनी कठा करती है और फिर उस विक्टम का भरोसा जीतती है सर मुझे तो लगता है जुल्री के अलवा इसका और कोई मोटिफ होई नहीं सकता वो एक बहुत ही शाला का उरत है हर एक मर्जर करने के बाद में 6-7 महीन तक वो शान्त हो जाती है तकि लोग उसे भूल जाए और पुलिस का फोकस उससे हट जाए आज ब्रेकिंग न्यूज में पंच महल मंदिर के पीछे जंगल में एक और महिला की लाश पाई गई पुलिस के वहां तैनाथ होने पर भी ये वार्दात हुई है पुलिस ने सारे इलाकों में एलर्ट जारिंग किया है और अंचान लोगों से साफधानी परत्ने को कहा है बताओ आजकल मंदिरों में भी इंसान सेफ नहीं है इसलिए आपको समझाते रहती हूं भीड भाड वाली जगाओं में तो जाने का जैसे समाना ही नहीं रहा है अब नहीं जाओंगी बस खुश सवाल ये उठता है कि साइनाइड आया कहां से इसके पास इस सवाल का जवाब मिल जाता डॉक्टर तो बहुत सारे सवाल के हल निकालाते है हो सकता है ये औरत दोरी जिन्दगी जी रही हो और फिर जहां ये जवाब करती हो वहां साइनाइड का इस्तमाल हो लाब असिस्टेंट या फिर केमिकल फैक्टरी वर्कर अविसली जादा पड़े लिखी नहीं है तो हायर पोस्ट में नहीं होगी संबत में काम करो गुजरात में किन किन कारोबार में साइनाइड का इस्तमाल होता है उनकी एक लिस्स बनाओ बिल्कुल सरु साइनाइड यूज होता है या फिर बेचा जाता है सार लिस्स इतनी लंबी है कि इस हिसाब से सालों लग जाएंगे इंकुरी करने के लिए कहीं नहीं से तो शुरुआत करने ही पड़े कि संपत वैसे भी औरत मुर्डर करने के बाद च्छे से साथ महीने तक अंडर्गराउंड हो चेके है वेतर तो यह होगा कि उसके अग्रे मूव का इंतिसार करने के बजाए हम उस तब पहुंचने के कोशिश करें वैं जहाँ इसने आखरी मूर्डर किया था हिओ पंच माहिठ लारे रे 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 रेखा बेन तुम कब यह और इस बहार तो काफी दिनों के बात आई हों जी मोत अ फई वो क्या है ना भगवान के कदमों एक बार दिल लग जाता है तो आने का मतिंक और था आब भार ठीक से काम कर रही है ना तुम्हारी गारा अरे माँ तुम्हारे लिए गरम गरम खाना लई थी आजा, बैट अरे माँ कितनी बार तुमसे का है कि यहाँ केमिकल है, यही ना अरे बाबा वो केमिकल क्या बोतल से निकल कर तेरे तेरी प्लेट में आ जाएगा माँ तुम्हे पता है साइनाइट कितना जादा डेंजरूस होता है अगर गल्ती से भी हाथ लग गया तो अरे बाबा बरसो काम किया है मैंने यहाँ खाना ठंडा हो जाएगा जा, हाथ मूद हो किया अरे बाब अरे जा जल्दिया खाना ठंडा हो रहा है सर पंचमल में कोई लीड मिली ही नहीं सर इंसान को अपने जिंदगी मुझ चीज की सबसे ज़्यादा कमी होती जब वही चीज वो दूसों के पास देखता है और पार पार देखता है मेरे बेचों को एक क्रिकेट किट चाहिए और मेरे पास आता है ज़्याद करता है क्योंकि यही क्रिकेट किट वो अपने दोस्तों के पास देखता है मैं कुछ समझा नहीं सर मैं समझाता हूँ वारत को गोल्ड का उपसेशन है और गोल्ड के लिए ही वो मॉड़र करती है गोल्ड की उसे लालच है और ये लालच उसके दिल में तब पैदा हुई जब उसने कहने देखें और किसी ऐसे इसे इंसान के पास देखें जिसे वो रोस देखती है मतलब वह गोल्ड उसे खरिड नहीं पाई तो उसने उसे चीन लिया ? Exactly और ये लालच उसके दिल में अपने पहले विक्टिम को देख किया हूई मतलब उसका पहला मर्डर उसका पहला मर्ज़ा और हो सकता है कि उसने अपना पहला माजर अपने ही शहर में किया हो परूच एक बात तो बिल्कुल साफ थी कि वो औरत भरूच की रहने वाली थी और पुलिस ने भरूच का चपा चपा चान मारा खास कर उन जगाओं पर जहां पर साइनाइट का इस्तमाल होता है जैसे के केमिकल इंडस्ट्रीज, ज्वेलर्ज, पेपर फैक्टरीज और टेक्स्टाइल मिल्स रेखा का स्केच सब जगा दिखाया गया दो महीने से जादा हो चुके थे पुलिस को भरूच में रेखा की तलाश करते हुए लेकिन रेखा की कोई खाबर नहीं मिल रही थी पर फिर भी पुलिस ने हार नहीं मानी और अपने नेटवर्क को और फैला दिया इस औरत को देखा है आपने गई? पर आखिर कार पुलिस को रेखा मिल देए को और जे देखे करती है और माता की चौकी करती है अच्छी तरह जानता हूँ करती है अच्छी करती है अच्छी करती है आख आख पर आख प्रॉड़। पुर्ष येरिंग वेले हैं येरिंग लिए अगरा है? नई सर्थ मैने यह कभी नहीं थेखा द्रीज़ दियान से थेखो सच में सर्थी मीने निया संपट इसका मतलब यह हुआ कि हम लोग सही जेका पर आगे हैं जर आए एक तेकिन बिजी लगता है सरशायद हमें यहाने में थोड़ी थे लिए थे थे जयादा दूर नहीं गई होगी चलो लेस्टो अरे बिट्टू कैसा है ताँ रुको अबिया, रुको अचेशो अजर लगता है ताँ अनि वा बिट्टू को लेकर जिए लिए जलीकर किते मारती उसकी? पान सार, बिल जाये की जल्दी वंपत कांट्रोल लूम का लगड़ करो हल वेकल चेकरो इस वर पस्षी भार जाहिए भो मोसे, दोदन मोसे, आपने बिट्टो को कही देखा, अभी लेकी कही हो? आपने मुझे बंचाना अबढ़ मुझे बुख लागिया तुझे चॉकलेत कौन लाकी देता है अब मैं लाकी देती हु ना तो अभी चुब बैट बुख लागिया जब यहां से उत्रेंगे तो कई खाना खालेंगे आई बात समझ के और अभी हला किया ना तो जो पुलिस देखता है ना वो पकड़ के ले जाएगे ते रहो समझा जब रहे देख टेक पुलिस आई बूग लगी है चल बटा यही उतर जाते है लगता है यहां देर हो जाएगे में रहा देख रही हो कि न भी आले यहलो आजए जल्दिया अज़ग आज़गे अज़गे आज़गे कमें सर आइस्पीडी सिगनल पे सर एक और एक बच्चा पाया गया है सर चाराज अरव से तर नाका बंदी लगी भी है आगे तो से फ्लाइवर पड़ता है सर क्या इस्ट्रक्शन है से कहो कि हम पहुंच रहे हैं और दो तरफ से फ्लाइवर बंद कर दें हम लोग पहुंच रहे हैं फ्लाइवर दोनों तरफ से बंद कर दो फ्लाइवर बंद कर दो दोनों तरफ से कर दो कि है कि अच्व अच्व कि अच्व कि ईए कि एच्व मेरे का रूकियो उक्व आज़ आने तो तो इस वागने से कोई फाइदा निये जो पास बताना बर्ना बर्ना मैं फेक तूंगी इसको मेरी बात मेरी बास सुनो ठंटे दिमाग से काम दो अगर बिट्टू को कुछ हो गया तो तुम्हें प्रासी के तक्ते पर चला दिया जाएगा मा मुझे मेरा बच्चा वाफिस कर दो मा उनको पुझे जाने दे नहीं तुम्हें मैं फेक तूंगी इसको मा ये बिट्टू से भी जाद है तुम्हारे लिए पैसा और सोना और क्यों मारा तुमने इतने लोगों को किसके लिए चाहिए हमें ये पैसा तुमको लगता है वे सब मैंने पैसे के लिए किया है अरे उन गेहनों को तो मैंने चुआ तक नहीं सब को समाल के रखा हुआ है और वो अरते वो तो गैना पहने के लाया की नहीं है? सोना सिर्ध उसके पास होना चाहिए? जिसे सोने से प्यार हो, उसको सोने की गदर मालू हो मा! मोटा बाई के आमैं दिन बर काम कर दीती, सोने के बीज रहती दी, लेगिन मुझे कुछ नहीं दिया लोग आते थे और सोना करीद के ले जाते थे वो गुशी में जाती थी जो भगवाद में बुझे नहीं दिया ना वो मैंने उसके मंदिर में हासिल किया मैं मंदिर में जाती और ढूनती अन ओरतों को जिनके पास सोना तो था पर सुग नहीं था आठवी बार साश्टांग प्रणाम ताकि ईश्वर तुम्हारे पती को सीधा और सच्चा रास्ता दिखाया है तुम अपने मंजिल के एक्तम करीब हो नवी बार साश्टांग प्रणाम ताकि ईश्वर तुम्हारे पती को हिम्मत दे अपनी गल्तियां मानने की और उसे सुधारने की ये पूजा और कितनी बार करने पड़ेगे माजी मुझे बस पहली और आखरी बार इसके बाद पस सुख ही सुख आनन्द ही आनन्द लो चरणा मृत पियो लो मुझे बार आननन्द नहीं इसके बार आननननी इसके बार कि आननननन मुझे बार आनननन तुछ अझए बार स्पर्जी, स्पर्जी मैं झांए कर दा कर द्याद वर जया है कर जया है जया है जया है ज्ट Dad झाल झाल जुर्म चाहे कितनी भी चालाकी और सफाई से क्यों ना किया जाए सामने आ ही जाता है बेशक पुलिस को इस गुत्थी को सुलजाने में काफी लंबा अरसा लग गया बर आखिरकार रेखा जेल में थी सलाकों के पीछे रेखा पर छे हत्याओं के आरोप में धारा 302 के तहट केस दर्च किया गया और उसे फांसी की सजा सुनाई गई हलाकि बाद में रेखा की अपील पर फास्ट्रेक कोट ने इस सजा को उम्र कैद में तबदील कर दिया यह हम सभी जानते हैं कि जुर्म करने वाले हर इंसान का एक ना एक दिन यही अंजाम होता है लेकिन लालच इंसान को इतना अंधा बना देता है कि वो उस अंजाम की परवाही नहीं करता लालच किसी जनून से कम नहीं और रेखा के जनून ने उस वक सारी हदे पार कर दी जब उसने अपने आप को बचाने के लिए अपने ही नाती की जिन्दगी को हत्रे में डाल दिया रेखा ने पुलिस कस्टिडी में कुबूल किया कि उसे बच्पन से ही सोने के गहनों से प्यार था लेकिन उसके घर की हालत ऐसी नहीं थी कि वो उन्हें खरीद सके इसलिए उसने एक सुनार की दुकान में काम करना शुरू कर दिया ताकि वो सोने के गहनों को देख सके छू सके लेकिन जब कोई पसंदीदा चीज हमारे सामने होती है तो उसे पाने की लालसा मन में और बढ़ जाती है और रेखा के साथ भी यही हुआ उसे कहने चाहिए थे हर हाल में खरीद नहीं सकती थी इसलिए लोगों को मार कर लूटना शुरू करती है रेखा ने उसी सुनार की दुकान से साइनाइट चुराया और उसे हत्यार की तरह इस्तमाल किया और एक के बाद एक जैसे जैसे रेखा का लालच बढ़ता गया उसके शिकार भी बढ़ते गए अलाकि एक केस बहुत ही उलज़ा हुआ और बिलकुल अलग था लेकिन पुलिस अपनी समझदारी और मेहनत से इस केस को सुलज़ाने में कामयाब रही और ना जाने कने का आरती और सुधा जैसी कितनी ही औरतों की जान बच गई जिंदगी में अपनी पसंदीदा चीज़ों की चाह रखना गलत नहीं है लेकिन उन्हें पाने के लिए जुर्म कसार वो गलत है हमें अपनी परिशानियों का हल सही जगाओं पर ढूनना होगा विश्वास कीजिए अंद विश्वास नहीं आपसे कल मुलाकात होगी Crime Patrol सतर्क में रात 11 बजे सिर्फ सोनी पर तब तक अपना खयाल रखें और देखते रहें Crime Patrol सबक एक को, सीख हम सब को जय हुआ